हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel A M J four you में। तो आज का जो टॉपिक है वो रहने वाला है LIC customer portal के रिगार्डिंग। अगर आपने कोई भी एल आई सी की पॉलिसी ले रखी है तो आप उसको कैसे ऑनलाइन मॉनिटर कर सकते हैं, अगर आपको पेमेंट करनी है तो कैसे वो आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, तो इसी के रिगार्डिंग मैंने ये वीडियो बनाया है। तो इसको सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो आपको लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, सबसे पहले उसको लिंक पे जाना है और उसको ओपन करना है। जब आप एल आई सी पोर्टल पे चले जाएंगे तो आपको लेफ्ट साइड में स्क्रॉल डाउन करके log in to customer portal पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, न्यू यूज़र और रजिस्टर्ड यूज़र। अगर आप रजिस्टर्ड हो तो आप रजिस्टर्ड पे जाके लॉगिन कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको न्यू यूज़र पे क्लिक करना है। और जब आप न्यू यूज़र पे क्लिक करोगे तो आपका रजिस्ट्रेशन के लिए पेज ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले जो आपको एंट्री करनी है वो एंट्री करनी है पॉलिसी नंबर। तो आपका जो भी पॉलिसी होगा उसका एक नंबर दिया गया होगा आपके पास, जो पेज है या जो भी आपको डॉक्यूमेंट दिया गया है, तो आपको वो पॉलिसी नंबर एंटर करना पड़ेगा सबसे पहले। उसके बाद जो सबसे पहले जो नेक्स्ट एंट्री है वो आपकी रहेगी कि उस पॉलिसी के अगेंस्ट में आपका जो प्रीमियम है वो कितना जा रहा है, वो विदाउट टैक्स पे करना है। उसके बाद आपकी जो डेट ऑफ बर्थ रहेगी वो आपको एंटर करनी है और आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। तो ये आपको चीज़ें जो मेन मेन चीज़ें हैं मैंडेटरी रहेंगी वो आपको एंट्री करवानी है। उसके बाद एक आपको ईमेल आईडी देनी पड़ेगी। ईमेल आईडी एक्स वाई जेड जो भी आप देना चाहो उस पर आपको उसके रिलेटेड नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। ये चीज़ मैंडेटरी रहेंगी। Then after आपको अपना जेंडर डिफाइन करना है और उसके बाद जब ये चीज़ें आपकी कंप्लीट हो जाएंगी तो आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको पॉपअप आएगा कि ये आपका मोबाइल नंबर है, ये आपने ईमेल एड्रेस दिया है। अगर पैन कार्ड और पासपोर्ट नंबर दिया है तो वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आपको यस पे क्लिक करना है, अगर आप दोबारा से एडिट करना चाहो तो नो पे। तो जैसे ही आप यस पे क्लिक करोगे तो ये मेरा ऑलरेडी अकाउंट क्रिएटेड है, इसलिए इसने बोला है कि इसके अगेंस्ट, पॉलिसी के अगेंस्ट में आपका अकाउंट ऑलरेडी है। अगर आपका नहीं होगा तो अकाउंट यहाँ से आपका रजिस्टर हो जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, आप जब न्यू यूज़र पे गए थे तो रजिस्टर्ड पे जाना है और वहाँ पे आपका ई जो आपने फ़ोन नंबर दिया है वो या ईमेल एड्रेस दिया है वो और आपका पासवर्ड आपको एंटर करना है। उसके बाद आपको सेम आपकी जो डेट ऑफ बर्थ आपने जो डिफाइन की थी वो एंट्री करनी है। ये चीज़ें डाल के आप उस पर अपने अकाउंट में साइन इन कर सकते हो। तो ये चीज़ें रहेंगी, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा और आप अकाउंट में आप यहाँ पे लॉगिन हो जाओगे। जब आप लॉगिन करोगे तो आपको यहाँ पे अगर आपकी पॉलिसी है तो वो आपको दिखेगी, अगर आपने आपकी वाइफ के लिए रखी है तो वो आपको स्पाउस पॉलिसीज़ में दिखेगी, अगर आपने चाइल्ड की पॉलिसी ले रखी है तो वो आपको यहाँ पे दिखेंगी और लास्ट में ऑल पॉलिसीज़ आपके अगेंस्ट में कितनी है। तो ये आप यहाँ से आप हर काम कर सकते हो, आप ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हो। यहाँ पे अपनी प्रोफाइल में जाके आप जो भी चीज़ें डिफाइन करना चाहते हो, अपना first name, last name, date of birth, middle name, आपकी फैमिलीज़, आपका एड्रेस और whatever you want to enter आप अपनी प्रोफाइल में ऐड कर सकते हो। तो ये वीडियो था, मेरे को काफ़ी रिक्वेस्ट भी आई थी लोगों की कि आ, हमें ऑनलाइन प्रीमियम पे करना है अपनी पॉलिसीज़ का, तो हम कैसे कर सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड मैंने ये वीडियो बनाया है। अगर आ, आपको भी मेरा वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe, और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करें ताकि उनको भी ये पता लग सके कि हम ऑनलाइन पेमेंट एलआईसी की कैसे कर सकते हैं। Thank you.